Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्नेहा। आज मैं आपके साथ Pentas प्लांट पे बात करने वाली हूँ कि इसको हम हमेशा हेल्दी और फ्लावरिंग के लिए कैसे यानी तैयार रखेंगे। बिल्कुल खूब सारी से फ्लावरिंग होती रहे और ये बिल्कुल हेल्दी रहे और घना होता रहे प्लांट, जैसे जैसे यानी बढ़ता रहे वैसे वैसे घना भी होता रहे। तो आज इसी टॉपिक पे बात करने वाली हूँ, तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो यहाँ पे देखिए मैंने कटिंग से ग्रो किया था इस प्लांट को और आप देख सकते हैं कटिंग से ग्रो किया हुआ प्लांट कितना ज़्यादा बुशी और कितना ज़्यादा अच्छा हेल्दी है। तो इसको क्या करना है, जैसे इसमें फ्लावरिंग होती रहती है तो फ्लावरिंग के बाद आप ये जो इस तरह से फ्लावर स्टेम्प हो चुके हैं होते हैं उनको आप कट करके हटाते जाइए। मैंने भी देखिए बहुत सारी अभी पूरी ब्रांच मैंने कट करी है सब जगह से। ये देखिए यहाँ से भी कट किया है, यहाँ से भी कट किया है। तो ये यहाँ से देखिए दो दो ब्रांच निकलती रहती हैं और ये प्लांट हमारा काफ़ी घना होता रहता है। ये देखिए यहाँ से साइड से जो फ्लावर की स्टॉक होती है उसके साइड से दो ब्रांच निकलती हैं। और अभी बिल्कुल हाईवे फ्लावरिंग पे था, लेकिन अभी इसके फ्लावर मैंने सारे कट करके हटा दिए हैं जितने भी थे। और ये तो अभी नए खिल रहे हैं तो इनको अभी रहने दूँगी, जैसे ये ख़त्म होते हैं तो इनको सबको हटा दूँगी। तो प्लांट इससे काफ़ी ज़्यादा घना हो जाता है और काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग भी करता है। तो आप समर, विंटर और रेनी सीजन में अगर पूरे टाइम ऑल टाइम फ्लावरिंग चाहते हैं तो आप इस प्लांट को ज़रूर ऐड करिए अपने गार्डन में। और इसमें आपको कई कलर मिल जाएंगे। रेड है, ये मेरे पास रेड कलर है, मेरे पास एक पिंक कलर भी है। ये देखिए यहाँ पर ये पिंक कलर का है। इसको मैंने कटिंग से ग्रो किया था। एक मेरा प्लांट जो था तो वो काफ़ी पुराना हो गया था तो धीरे धीरे ख़राब होता गया, फिर उसकी कटिंग से मैंने इसको लगाया था और काफ़ी अच्छा ये भी हेल्दी ग्रो हो रहा है और खूब सारी फ्लावरिंग भी करता है। आपको यही करना है, इसके नीचे की जो पत्तियां कभी कभी पानी देना जैसे हम भूल जाते हैं तो इसकी पत्तियां नीचे की येलो होने लगती हैं, तो उनको बिल्कुल आपको इस तरह से हटा देना है। सूखी हुई पत्तियां और पीली हुई पत्तियों को आपको हटा देना है प्लांट से, ताकि प्लांट आपका हेल्दी रहे और खूब ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग करे। तो फर्टिलाइज़र की बात कर लेते हैं, पहले इसकी मिट्टी की बात कर लेते हैं। तो मिट्टी इसकी वेल डन बनाएं, बिल्कुल एक भाग सैंड, एक भाग कंपोस्ट, एक भाग मिट्टी और एक भाग कोकोपीट। चाहे तो आप मिक्स कर सकते हैं, नहीं तो आप सैंड की मात्रा ज़्यादा मिक्स कर लीजिए। मैं तो सारे प्लांट के लगभग एक जैसी मिट्टी बनाती हूँ, यही चारों चीज़ें मिला करके मिट्टी तैयार करती हूँ और बहुत अच्छे से ग्रो होते रहते हैं। तो आप कुछ भी मिला सकते हैं। सैंड की मात्रा आप काफ़ी अच्छी रखेंगे तो प्लांट आपका काफ़ी अच्छा हेल्दी रहेगा। और फर्टिलाइज़र की बात करते हैं तो आप इसमें वर्मी कंपोस्ट दीजिए, इससे प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। और फ्लावरिंग के लिए आप इसको बनाना पील भी दे सकते हैं, मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं, या फिर आप फ्रूट पील, वेजिटेबल पील्स का भी लिक्विड बना करके दे सकते हैं। और मिट्टी थोड़ी सी मॉइस्ट रहनी चाहिए, बिल्कुल एकदम से ड्राई हो जाती है तो इसकी पत्तियां नीचे से येलो होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल भरा नहीं रहना चाहिए, लेकिन थोड़ी सी मॉइस्ट रहनी चाहिए। जैसे ही आपको थोड़ी सी ऊपर की सरफेस सूखी लगने लगे तो आप तुरंत इसको पानी दे दीजिए, नहीं तो ये क्या होगा, प्लांट फिर शौक में चला जाता है और इसके नीचे की पत्तियाँ येलो होने लगती हैं। तो पानी अगर एक दिन भी दो दिन भी भूल जाते हैं आप तो इसकी पत्तियाँ नीचे से येलो होने लगती हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए।
सनलाइट की बात करते हैं तो फुल सनलाइट में बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है, लेकिन एकदम जैसे कि फोर्टी डिग्री टेम्परेचर हो गया है, फिर उससे भी ज़्यादा हो गया तो इसकी जो यहाँ से टिप होती है बर्न होने लगती है ज़्यादा तेज़ धूप की वजह से। तो आप बीच की जो दोपहर की धूप है तो दोपहर की सनलाइट से आप इसको थोड़ा सा सेमी शेड में रख सकते हैं, या फिर आप ग्रीन नेट के नीचे प्लांट को रखिए तो जैसे दस ग्यारह बजे तक की मेरे जहाँ पे जिस एरिया में रहता है, यहाँ पर बारह बजे, ग्यारह बजे तक की अच्छी धूप आती है, उसके बाद मैं आपका जो एरिया है साड़ी से कवर कर देती हूँ, जितने मेरे प्लांट आप देख रहे हैं। तो सुबह से ग्यारह बजे तक की यहाँ पे धूप अच्छी लग जाती है और उसके बाद फिर पूरा दिन धूप रहती ही है, क्योंकि मैं सिर्फ साड़ियों से कवर करती हूँ। मैं आपको दिखा दूँ अपने ऊपर का एरिया। ये देखिए, तो मेरे जो ग्रीन नेट लगा है ये सिर्फ दीवार के सहारे से लगा है, सिर्फ बाहर का जो एरिया है उसको कवर करने के लिए। और जो ऊपर की धूप के लिए मैंने लगाया है, ये देखिए मैंने साड़ियों से बनाया हुआ है, तो मेरे प्लांट यहीं पर रहते हैं और ये काफ़ी अच्छे हेल्दी ग्रो होते रहते हैं। शाम को चार बजे मैं इनको फिर से निकाल देती हूँ यहाँ से, तो जो शाम की थोड़ी बहुत धूप है वो भी फिर एकदम फुल सनलाइट आ जाती है, वो भी लग जाती है। तो ऐसी जगह पे ये रखे हुए हैं प्लांट मेरे, जितने भी यहाँ पे प्लांट रखे हुए हैं, एडेनियम से लेकर हाइब्रिड विनका या जो भी सनफ्लावर वगैरह सभी इसी एरिया में रखे हैं। तो बस दोपहर की धूप से थोड़ा हाफ जो मैंने साड़ियों से कवर बनाया है उससे हाफ सनलाइट आती है आती है, लेकिन फिर भी इसमें काफ़ी ज़्यादा सनलाइट पड़ती रहती है। तो सनलाइट पसंद है इसको, लेकिन बहुत ज़्यादा तेज़ एकदम हीट बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, फिर इसकी पत्तियाँ बर्न होने लगती हैं। तो आपको इस तरह से करना है। और ऑल टाइम ये फ्लावरिंग करता है मेरे गार्डन में। ये विंटर में समर से भी ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। लोग बोलते हैं विंटर में Pentas फ्लावरिंग कम करता है, लेकिन ये विंटर में बहुत ज़्यादा मेरे यहाँ विंटर में भी बहुत ज़्यादा हैवी फ्लावरिंग करता है। तो ये बहुत ही अच्छा प्लांट है और आपको इसमें कलर भी कई सारे मिल जाएंगे। रेड हो गया, पिंक हो गया, वाइट हो गया, पर्पल हो गया, तो इस तरह से बहुत सारे कलर इसके मिल जाते हैं। और इसकी पत्तियाँ भी इतनी ज़्यादा सुंदर होती हैं देखने में कि आप इसको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए। तो हर पंद्रह दिन बीस दिन में आप इसको फर्टिलाइज़र देते रहिए, चाहे तो लिक्विड बना कर दीजिए या फिर वर्मी कंपोस्ट को आप ऐसे भी डाल करके पानी डाल सकते हैं, उससे भी इसकी ग्रोथ भी होती रहेगी और इसमें फ्लावरिंग भी अच्छी होती रहेगी। और आप चाहे तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ज़रूर दीजिए प्लांट में, क्योंकि उससे क्या होता है, जो इसकी पत्तियाँ, इसकी भी पत्तियाँ बीच बीच में फिर येलो होने लगती है। जैसे अभी देखिए मेरे प्लांट की थोड़ी सी पत्तियाँ लाइट ग्रीन कलर की कुछ कुछ होने लगी। तो ये सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी, क्योंकि जब प्लांट हमारा बहुत ज़्यादा हैवी फ्लावरिंग करता है तो धीरे धीरे उसमें न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है और उस उसको हम लोग इतना ज़्यादा फूड नहीं दे पाते हैं जितना उसको ज़रूरत होती है। तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स देने से हर नीड पूरी हो जाती है, जो भी प्लांट को चाहिए रहता है सभी कुछ उसको मिल जाता है। तो आप माइक्रो न्यूट्रिएंट्स अपने घर में ज़रूर रखिए और हर प्लांट पे दीजिए, जैसे गुड़हल हो गए और एक जोरा हो गया, Pentas हो गया, इनकी पत्तियाँ इसी तरह से लाइट ग्रीन होने लगती हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी से। तो आप ज़रूर उसको अपने प्लांट पे दीजिए। ह्यूमिक एसिड है अगर आपके पास तो उसको भी दीजिए, उससे भी प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है।
तो बस हमेशा फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है ये और आप अपने गार्डन में इसको ज़रूर लगाइए। पानी आप इसको सुबह जब पानी देते हैं तो आप एक बार अच्छे से स्प्रे करके पानी दे दीजिए तो पूरा दिन इसको ठंडक बनी रहेगी और प्लांट काफ़ी अच्छा हेल्दी ग्रो होता रहेगा। तो मैं बस अपने प्लांट की इसी तरह से केयर करती हूँ, जो भी फर्टिलाइज़र देती रहती हूँ वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। और अभी तो <laughs> आप लोगों को पता ही है फर्टिलाइज़र की बहुत ज़्यादा मेरे घर में कमी भी हो रही है। मैं इनको लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ फ्रूट और वेजिटेबल पील्स का, और कभी कभी बनाना पील भी डाल देती हूँ उसमें। तो ये सारे फर्टिलाइज़र मैं इनको देती रहती हूँ, लगभग पंद्रह दिन बीस दिन में एक आध बार दे देती हूँ, रोज़ हमेशा हर हफ्ते नहीं दे पाती हूँ अभी मैं। और इतनी गर्मी में इतना ज़्यादा फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि थोड़ा जैसे ही मौसम ठीक होगा वैसे ही इनमें और ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। फिर रेनी सीजन में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। तो मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप अपने गार्डन में gardening करना चाहते हैं तो Pentas को ज़रूर ऐड करिए और हिबिस्कस को भी ज़रूर लगाइए अपने गार्डन में, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग होती है। देखिए कितने सुंदर सुंदर फूल आते हैं इसमें और अच्छी हैवी फ्लावरिंग करते हैं हिबिस्कस के प्लांट भी। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।